कब बेचें और कहां बेचें और कैसे बेचें, या कब खरीदें, कहां खरीदें, कैसे खरीदें, investing के साथ साथ trading भी आपको सिखाने वाला हूं बिना किसी फीस के। share market ऊपर जा रही हो तब भी हो सकता है वो शेयर घट रहा हो, share market नीचे आ रही हो तब भी हो सकता है शेयर के प्राइस बढ़ रहे हो। जिन्होंने कभी stock market के बारे में नहीं सुना तो वो कहती है ये क्या एक जुआ है, ये एक सट्टा है, यहां अगर पैसा लगाया तो डूब जाएगा। दोस्तों नमस्कार। वो कहते हैं ना कि अगर आप स्विमिंग सीखना चाहते हैं तो स्विमिंग सीखने के लिए बेसिक नॉलेज के साथ साथ आपको स्विमिंग पूल में उतरना पड़ेगा। जब आप स्विमिंग पूल में उतरेंगे और एक एक चीज़ को टेस्ट एंड ट्रायल पर करेंगे तो आसानी से स्विमिंग करना सीख जाएंगे। लेकिन स्विमिंग सीखने के लिए अगर आप डायरेक्ट स्विमिंग पूल में कूद जाएंगे तो आपके डूबने की संभावना कई गुना होगी। जरूरत होगी राइट मेंटोर की, राइट गाइड की और स्विमिंग पूल में प्रैक्टिकल करने की, तभी आप स्विमिंग को बेहतर तरीके से सीख सकते हैं। अभी दोस्तों कुछ दिन पहले मैंने एक पर्सनल फाइनेंस पर वीडियो बनाया था और उसमें मैंने पूछा था कि क्या आप में से बहुत सारे लोग stock market के बारे में सीखना चाहते हैं, trading के बारे में, investing के बारे में, इंट्राडे के बारे में, इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस मैंने किए थे और 98% लोगों ने कहा कि yes sir we want to learn about stock market. तो मैं आपके लिए लेकर आया हूं फुल सीरीज और बिना किसी फीस के, मतलब free of cost stock market millionaire, जिसमें मैं आपको सिखाऊंगा बेसिक से लेकर एडवांस तक stock market से संबंधित सारी बातें। दोस्तों मेरी लाइफ का एक उसूल है, मैं ऐसे किसी भी विषय पर ट्रेनिंग नहीं करता जिसका प्रैक्टिकल मैंने अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट ना किया हो। जैसे फर्म के एस्टेब्लिशमेंट से लेकर एक पब्लिक लिमिटेड कंपनी बनाने तक, छोटी सी फर्म को इंपोर्ट एक्सपोर्ट कंपनी बनाने तक, अपने पूरे भारतवर्ष में फ्रेंचाइजी नेटवर्क डेवलप करने तक, डीलरशिप नेटवर्क डेवलप करने तक, मतलब बिजनेस के एस्टेब्लिशमेंट से लेकर एक्सपेंशन तक सब मैंने प्रैक्टिकल किया। उसके बाद आपको सिखाना शुरू किया कि कैसे सब कुछ किया जा सकता है। इसी तरह से stock market में पिछले सात वर्षों का इन्वेस्टमेंट का अनुभव करने के बाद, कई लॉसेज को और कई प्रॉफिट्स को देखने के बाद मैंने डिसाइड किया कि मैं आपको सिखाऊंगा Stock Market Millionaire से संबंधित बहुत सारी चीजें। क्योंकि कई बार क्या होता है ना, लोग कोर्सेज बेचने के लालच में ना आपको ऐसे पोर्टफोलियो दिखा देते हैं, मॉर्फिंग वीडियो दिखा देते हैं जिससे आपको लगता है पता नहीं कितना प्रॉफिट कमा रहे होंगे। ऐसे में एक स्मॉल स्केल इन्वेस्टर ना अपनी पूंजी को खो बैठता है। ऐसा आपके साथ ना हो, इसलिए जरूरत है चीज़ों को ठीक से समझने की। तो आज हम बात करेंगे Stock Market Millionaire की सीरीज के बारे में और आज इसका पहला वीडियो आपके सामने आने वाला है। इससे पहले stock market से संबंधित बहुत सारे वीडियोस मैंने बनाए हैं, आप चाहें तो उन वीडियोस को भी पहले देख सकते हैं, पर सीरीज मैं रेगुलर आपके लिए लेकर आया हूं। तो stock market को समझने से पहले सबसे पहले हमें समझना होगा कि भाई जो स्टॉक है उसका मतलब क्या होता है। देखिए, एक कंपनी जब एक पब्लिक लिमिटेड कंपनी बन जाती है और कंपनी एक्सपेंशन करना चाहती है तो एक्सपेंशन के लिए कंपनी को फंड चाहिए होता है। अब फंड या तो इक्विटी होल्डर से लेते हैं या ओपन पब्लिक से डिमांड करते हैं कि आप मेरी कंपनी में इन्वेस्ट करो, उसके बदले मैं आपको एक शेयर दूंगा और शेयर पर होने वाला प्रॉफिट या शेयर बेचने पे आपको प्रॉफिट या लॉस हो सकता है, एक ऐसी संभावना देते हैं।
इसका मतलब जो कंपनी का शेयर जब आप खरीदते हैं ना, तो आप एक पैसा इन्वेस्ट करते हैं और इस उम्मीद में करते हैं कि वो इन्वेस्टमेंट आपका बढ़े, मतलब कंपनी भी ग्रो करे और आपका पैसा भी ग्रो करे। लेकिन कई बार जाने अनजाने में हम ऐसी कंपनी में इन्वेस्ट कर बैठते हैं जिससे हमें लॉस होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। क्योंकि बिजनेस करते समय तो हम देखते हैं कि बिजनेस का मॉडल क्या है, लेकिन शेयर खरीदते समय देखते हैं कि किसका प्राइस सस्ता है, कौन सा शेयर ऐसा है जो भविष्य में बढ़ने की संभावना है, कौन सा शेयर ऐसा है जो पेनी स्टॉक जाके मेरा बड़ा स्टॉक बन जाएगा। तो ये सारी दुविधाएं जो आपके मन की है ना, इसको मैं सॉल्व करने वाला हूं। सबसे पहले समझ लेते हैं, जो भी स्टॉक होता है, जो भी शेयर होता है ना, वो लिस्टेड होता है दो जगह, या तो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज जिसको हम एनएसई बोलते हैं, या बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज जिसको हम बीएसई बोलते हैं। मतलब दो तरह के हमारे देश में एक्सचेंज बने हुए हैं, एक बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और एक नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। जितनी भी लिस्टेड कंपनीज है वो इन्हीं में लिस्ट होती हैं। अब कौन सी कंपनी कहां लिस्ट होती है इस बात को थोड़ा समझ लेते हैं। जितनी भी कंपनी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड होती हैं, एनएसई में लिस्टेड होती हैं, वो हजारों कंपनी है, लेकिन उन हजारों कंपनीज में से टॉप फिफ्टी कंपनी जो होती है उनको हम बोलते हैं निफ्टी। निफ्टी मतलब top fifty large capital company, large cap company जिसको कहा जाता है, वो पहली पचास कंपनी जो सबसे बड़ी उस इंडस्ट्री में लीड कर रही होती है, यहां पर लिस्टेड होती है। उसके बाद दूसरा जो होता है वो होता है सेंसेक्स। सेंसेक्स मतलब सेंसिटिव इंडेक्स, मतलब बीएसई में लिस्टेड फर्स्ट टॉप थर्टी कंपनीज, जिन कंपनीज की कैपिटल लार्ज होती है, मतलब पहले पचास कंपनीज में आती हैं और तीस कंपनीज में आती है। तो टर्म को समझ लीजिएगा, आने वाले टाइम में बहुत टेक्निकल वर्ड्स पर बात करेंगे। एनएससी मतलब नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, बीएसई मतलब Bombay stock exchange. National stock exchange में जो टॉप फिफ्टी कंपनी उनको निफ्टी कहते हैं या निफ्टी फिफ्टी कहते हैं, और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में जो कंपनी लिस्टेड होती हैं उनको हम बोलते हैं Sensex, sensitive index, first top thirty companies. अब ये कैसे पता लगे कंपनी टॉप थर्टीज है, टॉप फिफ्टीज में है, या उसकी जो कैपिटलाइजेशन है वो कितनी है। कैपिटलाइजेशन का मतलब उस कंपनी की मार्केट वैल्यू कितनी है, ये समझना बहुत जरूरी है। इस बात को समझने के लिए ना एक छोटा सा फार्मूला है। आपको अगर लार्ज कैप कंपनी की कैलकुलेशन करनी है, किसी भी कंपनी की कैपिटलाइजेशन की कैलकुलेट करनी कि वो कंपनी कितनी बड़ी कैपिटल की है, कितना पैसा उसमें लगा हुआ है, तो सिंपल तरीका क्या है, टोटल नंबर ऑफ शेयर देख लो कि उस कंपनी के टोटल शेयर कितने हैं, into market price per share, उसका एक शेयर का कितना प्राइस है। उदाहरण के लिए मान लीजिए किसी कंपनी के एक लाख share market में अवेलेबल हैं और वहां पर एक शेयर की कॉस्ट है सौ रुपए, तो इसका मतलब उस कंपनी की मार्केट कैपिटलाइजेशन एक करोड़ रुपए है। अगर ये शेयर दो सौ का हो जाए तो दो करोड़ रुपए, तीन सौ का हो जाए तो तीन करोड़ रुपए, अगर ये अस्सी का रह जाए तो उसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन अस्सी लाख रुपए रह जाएगी। कहने का मतलब आपके बिजनेस में आपकी कंपनी के पास कितनी पूंजी है, कितनी उसकी मार्केट में वैल्यू है, उसको कैपिटलाइजेशन बोलते हैं। क्लियर? तो मैंने आपको निफ्टी बताया, आपको निफ्टी फिफ्टी बताया, आपको सेंसेक्स बताया, आपको एनएससी बताया आपको, बीएससी बताया, कुछ बेसिक टर्म है, आप चाहें तो इसके नोट्स बना लें, क्योंकि अभी आपको ये टफ लग रहा है, लेकिन धीरे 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 इतना सिंप्लीफाई हो जाएगा कि आपको टिप्स पर सारी चीज़ें याद होंगी। और मैं investing में investing के साथ साथ trading भी आपको सिखाने वाला हूं बिना किसी फीस के। तो इसीलिए सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो और आप इस पूरी सीरीज को ठीक तरीके से देख पाएं और समझ पाएं। फाइन, तो ये टर्म्स हमने समझी। अब बात करते हैं वॉरेन बफे, जिसको हम कहते हैं ना Stock Market के भगवान है, Stock Market के गॉड हैं एक तरह से, वो एक बात कहते हैं। और हमेशा अगर आप अपने किसी बड़े बुजुर्ग से बात करेंगे, परिवार में बड़े सदस्यों से बात करेंगे जिन्होंने कभी Stock Market के बारे में नहीं सुना, तो वो कहते हैं ये क्या एक जुआ है, ये एक सट्टा है, या अगर पैसा लगाया तो डूब जाएगा। लेकिन ध्यान रखिए, investing सट्टा नहीं है। अगर आप सही तरीके से मार्केट को समझते हुए राइट investing करते हैं तो आपका पैसा हमेशा बढ़ेगा। ऐसा कभी हो ही नहीं सकता कि आपको लॉस हो जाए। लॉस कब होगा? वॉरेन बफे कहते हैं losing money in stock market is near to impossible. ध्यान से समझिएगा, investing के जो बेताज बादशाह है ना वॉरेन बफे, वो एक बात कहते हैं कि share market में पैसा पैसा डूब जाए ऐसा नियर टू इम्पॉसिबल है, मतलब असंभव है। अब आप कहेंगे कि बहुत सारे लोगों को लॉस होता है, तो उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। ध्यान रखिएगा, सही तरीके से investing की जाए तो आपको share market में कभी लॉस नहीं होगा। प्रॉब्लम क्या है कि आधी अधूरी जानकारी के साथ जब आप कोई काम करते हैं तो आपको घाटा होने की संभावनाएं कई गुना होती है। ठीक उस तरह से स्विमिंग को डीपली सीखे बिना, उसकी प्रैक्टिस किए बिना, ब्रीदिंग की प्रैक्टिस किए बिना, आपको हाथ कैसे रोटेट करने हैं, पैर कैसे करने हैं, बॉडी को कैसे बैलेंस करना है, आप डायरेक्ट स्विमिंग पूल में कूद जाएं तो डूबने की संभावना होती है। लेकिन एक स्विमर के लिए स्विमिंग पूल में डूबने की संभावना ना के बराबर होती है जिसने प्रोफेशनल ट्रेनिंग ली है। तो वॉरेन बफे ये कहते हैं कि share market में पैसा डूब जाए ऐसा नियर टू इम्पॉसिबल है। तो इसमें रिस्क क्या है? रिस्क क्या है? The biggest risk is not having required skills. हर वो काम जिसकी आपके पास रिक्वायर्ड स्किल नहीं है, हर वो काम रिस्की है। जैसे आपको बिजली का काम करना नहीं आता, लेकिन आपने प्लास लिया, कटर लिया, टेप लिया, आपने सोचा चलो ये लाइट की फिटिंग मैं ही ठीक कर देता हूं, पता लगा दो तार गलत टच हुए, न्यूट्रल एंड अर्थ, और वहीं से एकदम पटाखा हो गया, है ना, नेगेटिव पॉजिटिव आपस में मिला और वहां पर धमाका हो गया, आपका इलेक्ट्रॉनिक गैजेट फूक गया, आपने गलत जगह से प्लग इन कर दिया और पावर सप्लाई छोड़ दिया। इसका मतलब आपको सबसे पहली जरूरत क्या है? बिगेस्ट रिस्क ये है कि आपके पास रिक्वायर्ड स्किल्स नहीं है। और अगर आप अपनी स्किल्स पर काम करेंगे तो Stock Market दुनिया का सबसे बेहतरीन एक ऐसा ऑप्शन है जहां दुनिया की सफलतम कंपनी आपके लिए काम कर रही है, अपनी ग्रोथ के लिए काम कर रही है, और उनकी ग्रोथ होगी तो आपकी ग्रोथ होगी, क्योंकि आपके पास उनका एक शेयर है। अब बात करते हैं share market में कब खरीदें और कब बेचें। ध्यान रखिएगा, दुनिया में ना इतने सारे ऐसे लोग हैं, वो कहते हैं कि ये राइट तरीका है, टाइम है, ये राइट टाइम है, अब खरीदना चाहिए, अब बेचना चाहिए। ये सब स्पेकुलेशन की बातें हैं और हर व्यक्ति पास्ट परफॉर्मेंस पर ही बात करता है कि भाई जैसे मैं बताता हूं, मान लीजिए सेंसेक्स या निफ्टी का चार्ट देखा और उन्होंने कहा पहले मार्केट 1980 में ऐसे बढ़ी, ऐसे गई, नीचे गई, ऊपर गई, फिर थोड़ी इस तरह से रही, फिर ऊपर नीचे, फिर वो कहते हैं अगर यहाँ खरीदते और मतलब यहाँ बाय करते, यहाँ सेल करते, यहाँ बाय करते, यहाँ सेल करते, यहाँ बाय करते, यहाँ सेल करते, मतलब नीचे बाय करते ऊपर जाके सेल करते तो प्रॉफिट होता है। ये तो सबको पता है। कहते हैं ना क्रिकेट में जो वो क्रिटिक्स होते हैं वो कहते हैं अगर सचिन तेंदुलकर बैट ऐसे घुमाता तो सिक्स जाता, उसने ऐसे किया तो वो क्लीन बोल्ड हो गया। क्यों? बाद में तो कोई भी बता देता है। तो Stock market में कब खरीदें कब बेचें इसका कोई फार्मूला नहीं है। फार्मूला है तो केवल अनुभव का कि राइट तरीके से आप डिसीजन कैसे लेते हैं, फंडामेंटल और टेक्निकली आप कैसे स्टडी करते हैं, तभी आप राइट डिसीजन ले पाएंगे। कब बेचें और कहां बेचें और कैसे बेचें, या कब खरीदें, कहां खरीदें, कैसे खरीदें, ये सब कुछ आपको खुद डिसाइड करना पड़ेगा। लेकिन चीजों को सीखने के बाद पास्ट चार्ट को दिखाकर तो कोई भी बता सकता है कि यहां खरीदते तो यहां होता। आप देखिए ना, कई वीडियोस में लोग कहते हैं कि भाई यहां खरीदते अगर 1 लाख लगाते तो आज आपके 5 करोड़ हो जाते, अगर ऐसा ही था तो उन्होंने क्यों नहीं बना लिए। पास्ट चार्ट्स को देखकर तो कोई भी कह सकता है कि यहां खरीदते और यहां बेचते। जरूरत है चीजों को ठीक से और सीखने और समझने की। लेकिन एक बात समझ लीजिएगा, यहां सबसे बड़ा प्रश्न क्या है, there is a big question, how the stock market really works. वास्तविकता में शेयर बाजार ना कैसे काम करता है। देखिए, शेयर बाजार में एक्सचेंज एक तरीका है जहां से लोग शेयर खरीदते और बेचते हैं। एक व्यक्ति खरीदता है तो दूसरा व्यक्ति बेचता है। जिस समय पर खरीदार ज्यादा होते हैं और बेचने वाले कम होते हैं उस समय कीमत बढ़ना शुरू हो जाती है, और जिस समय बेचने वाले ज्यादा होते हैं और खरीदार कम होते हैं उस समय कीमत कम हो जाती है। जैसे इकोनॉमिक्स में आपने पढ़ा था कि demand and supply, this is the equilibrium price between demand and supply. Demand कितनी है और सप्लाई कितनी है, उन दोनों का जो इक्विलिब्रियम है ना वो automated NSE and BSE decide करता है कि कितने बायर हैं कितने सेलर हैं, उसके हिसाब से प्राइस डिसाइड होता है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि हमें पता ही नहीं होता कि मार्केट किस रुख में जा रही है, किस तरफ बह रही है, है ना। वॉरेन बफे ने एक बात बहुत अच्छी कही थी कि 5% जो क्लास है ना वो इस तरीके से काम करती है कि जो 95% मास है वो अपना सारा पैसा इनको दे देती है। अब आप सोचेंगे सर ये आपने क्या बात बोल दी। वॉरेन बफे ने कहा है कि share market में 5% लोग पैसा बनाते हैं और 95% लोग अपना पैसा गंवाते हैं, तो इनका पैसा निकलकर इनके पास पहुंच जाता है। इनको यह पता होता है कि कब बाय करना है और कब सेल करना है। लेकिन ये इसके बिल्कुल अपोजिट चलते हैं। जब लॉस हो रहा होता है ना तो ये सबसे पहले सेलिंग पर फोकस करते हैं, और जब share market बढ़ रही होती है तो बाइंग पर फोकस करते हैं। और इसी टेंडेंसी को समझते हैं ये 5% लोग। अगर आप अगर आप इन 5% लोगों की सिस्टम को समझ लें कि ये काम कैसे करते हैं तो आप भी share market में अपार पैसा बना सकते हैं। फाइन, मैं यहां पर आपको कोई स्पेकुलेशन सिखाने वाला नहीं हूं कि ऐसे आप सट्टा लगाएंगे, ऐसे काम करेंगे, आज ये राइट दिन है इसको खरीद लो, आज ये राइट दिन है इसको बेच दो। नहीं, आपको प्रॉपरली स्टडी करना है और उसके बाद अपनी लाइफ में इसको इंप्लीमेंट करना है। छोटे छोटे ट्रेड करके, छोटी छोटी इन्वेस्टमेंट करके अपनी पूंजी को बचाए रखते हुए धीरे धीरे प्रॉफिट बनाना शुरू करना है। और जैसे धीरे धीरे आप प्रॉफिट बनाना शुरू करेंगे और उसी प्रॉफिट को री इन्वेस्ट करेंगे तो एक समय में वो आपकी करोड़ों रुपए की कैपिटल बन जाएगी। फाइनेंशियल मार्केट क्या कहती है? ये कंसिस्टेंटली काम करती है किस चीज पर? बाइंग एंड सेलिंग के बीच में। अब ये बाइंग एंड सेलिंग का क्या है? दो तरह की पार्टीज हैं जो बाइंग एंड सेलिंग करती है। नंबर वन, रिटेल ट्रेडर। हम लोग जो है वो रिटेल ट्रेडर की कैटेगरी में आते हैं। दूसरा कौन है? इन्वेस्टर्स। अब अगर आप रिटेल ट्रेडर वाली टेंडेंसी अपनाओगे तो हर उस ट्रेडर को इसको लॉस होता है, उस तरह से आपको भी लॉस होगा। और हर उस तरह से जिसमें ट्रेडर पैसे बनाता है, हो सकता है आप उसकी टेंडेंसी को फॉलो करते हुए पैसे ना बना पाए। लेकिन जो इन्वेस्टर हैं उन्हें यह पता है कि सही तरीके से investing कैसे करनी है और share market से पैसा कैसे कमाया जा सकता है। अब प्रश्न ये होता है कि 95% जो इन्वेस्टर, जिसको हम मासेस बोलते हैं, जो अपने पैसे को share market में लूज कर जाते हैं, और वो 5% क्लास जो इन 95% लोगों के पैसे से पैसा बनाते हैं, वो लोग कौन हैं? रिटेलर हर वो व्यक्ति है जो अपनी छोटी सी पूंजी के साथ ट्रेड कर रहा है या investing कर रहा है। चाहे वो अब आगे बताने वाला हूं कि इंट्राडे क्या होता है, स्विंग trading क्या होता है, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट क्या होता है, शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट क्या होता है, सारी प्लानिंग मैं आपको एक्सप्लेन करके समझाऊंगा। लेकिन सबसे पहले फंडामेंटल समझ लो कि 95% लोग 5% लोगों के लिए काम कर रहे होते हैं। और यही बात बिजनेस पर लागू होती है। बिजनेस में सक्सेसफुल टॉप बिजनेस ओनर्स के लिए सारी छोटी इंडस्ट्रीज काम कर रही होती हैं, उनको सफल बनाने के लिए ही वो लोग काम करते हैं। तो हम 95% जो रिटेलर है उनकी तरह काम ना करके उन लोगों की तरह कैसे काम करें जो 5% हैं। अब ये 5% में कौन आते हैं? बैंक्स। आपको क्या लगता है बैंक पैसे पैसा बनाता है? बैंक के पास जो भी इन्वेस्टमेंट आता है, बैंक उस इन्वेस्टमेंट को share market में invest करता है, लोन देता है लोगों को, प्रॉपर्टी में invest करता है और उस पैसे से पैसा बनाता है। उसी के बदले ब्याज किसको देता है? बैंक में डिपॉजिटर को। इसका मतलब बैंक को यह पता है कि किस तरह से share market में 5% लोगों के साथ रहते हुए पैसा बनाया जा सकता है। तो बैंक राइट इन्वेस्टर होता है। और म्यूचुअल फंड्स, म्यूचुअल फंड्स का मतलब क्या है? आप छोटे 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 बहुत सारे इन्वेस्टर मिलके एक ग्रुप बना लेते हैं और उस ग्रुप के हिसाब से पैसा वो कंपनी, जो मान लीजिए ICICI है, ICICI ने क्या कहा कि आपको म्यूचुअल फंड दिया है, मतलब कुछ लोगों के समूह का फंड दे दिया और वो पैसा उठाकर उन्होंने invest कर दिया share market में। तो इसका मतलब म्यूचुअल फंड कंपनीज को यह पता है कि पैसे से पैसा कैसे बनाया जा सकता है। उसके बाद इंश्योरेंस कंपनीज, जो इंश्योरेंस कंपनी प्रीमियम लेती हैं उसके बदले में वो आपको सिक्योरिटी देती हैं कि आपकी लाइफ सेफ रहेगी या आपकी हेल्थ सेफ रहेगी, या अगर डेथ हो जाती है तो किस तरह से हम इंश्योरेंस का क्लेम देंगे। लेकिन प्रोबेबिलिटी बहुत कम होती है और वो क्या करते हैं, उस प्रीमियम के पैसे को invest करते हैं stock market में और stock market से वो पैसा बनाते हैं, तभी आपको जो आपकी पॉलिसी है उसके बदले पैसा दे पाते हैं या क्लेम दे पाते हैं। तो इसलिए ये 5% इन्वेस्टर की लिस्ट में आते हैं। दूसरा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस। अब फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस क्या है? वो सारे एनबीएफसी बैंक्स जो लोगों से पैसा इकट्ठा करते हैं और उनके पैसे को invest कर देते हैं share market. तो जिस तरह से हमारे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस होते हैं उस तरह से डोमेस्टिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस भी होते हैं जिनका काम होता है देश का पैसा देश में invest करना। वो खुद भी डोमेस्टिक होते हैं और डोमेस्टिक मार्केट में ही इन्वेस्ट करते हैं। ठीक उस तरह से फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स होते हैं, उनका काम क्या होता है कि जो विदेशों में कंपनी चला रहे हैं और भारत में आके यहाँ के share market में इन्वेस्ट करते हैं। तो ये जो पाँच परसेंट लोग हैं ना, ये पाँच परसेंट लोग पिचानवे परसेंट लोगों की पूंजी को खा जाते हैं इन टर्म्स ऑफ प्रॉफिट, क्योंकि इनको पता होता है कि राइट टाइम ऑफ investing कब है, कब शेयर बेचना है और कब शेयर खरीदने हैं। तो जो लोग इन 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 लोगों की स्ट्रेटेजी को भी फॉलो करते हैं ना, वो भी आसानी से share market में पैसा बना सकते हैं। अब प्रश्न ये उठता है कि पैसा तो हम बनाना चाहते हैं सर, उसके लिए सबसे पहला स्टेप क्या है? फ्रेंड ध्यान रखिए, मैंने जैसे आपको कहा कि अगर आप स्विमिंग सीखना चाहते हो तो पहला स्टेप आपको स्विमिंग के बारे में बेसिक नॉलेज प्लस छोटी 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 कम गहरे पानी में प्रैक्टिस करना और उसके बाद में right guidance and right coach के साथ स्विमिंग पूल में एंटर करना। इसका मतलब आपके पास स्विमिंग पूल होगा या स्विमिंग पूल पे आप जाएंगे तभी आप स्विमिंग सीख पाएंगे। ठीक उस तरह से अगर आप Stock Market में investing करना चाहते हैं, trading करना चाहते हैं, तो आपके पास क्या होना चाहिए, एक डीमैट अकाउंट होना चाहिए। अब डीमैट अकाउंट के बारे में थोड़ा सा आपको बता देता हूं। सबसे पहला कौन हो गया? ट्रेडर, मतलब आप। मैं आपकी बात कर रहा हूं, अगर आप trading कर रहे हैं या आप investing कर रहे हैं तो आप हो गए ट्रेडर। दूसरा, आपके पास एक बैंक अकाउंट है, जिस बैंक अकाउंट में आपका जो पैसा है वो पैसा डिपॉजिट है। अब आप क्या करते हैं, आप एज ए ट्रेडर अपने बैंक अकाउंट के थ्रू एक trading अकाउंट करते हैं। अब इस trading अकाउंट का मतलब क्या है, ध्यान से समझिएगा, कुछ लोग कहेंगे trading और डीमैट एक ही तो होता है, पहले समझ लो। Trading अकाउंट क्या होता है, जहां पर आप शेयर, म्यूचुअल फंड्स और बॉन्ड्स की trading करते हैं, मतलब खरीद और बेच करते हैं। अब जैसे ही आप कोई trading करते हैं तो वो trading करते कहां से हैं, वो करते हैं आप Stock Market से। मतलब Stock Market से कोई भी शेयर खरीदते हैं तो वो पैसा बैंक से Stock Market में नहीं जाता, आपके बैंक अकाउंट से वो पैसा जाता है आपके trading अकाउंट में। और trading अकाउंट में कौन डालता है? ट्रेडर। और ट्रेडर जो भी Stock Market से खरीदता है शेयर, अगर आपने बाय किया तो वो शेयर आपके trading अकाउंट में जाता है, और जैसे उसकी डिलीवरी होती है तो वो आपके डीमैट अकाउंट में आता है। मतलब डीमैट अकाउंट क्या है, एक तरह का स्टॉक है जहां पर आपका सारा सामान रखा जाता है, ठीक है। और trading अकाउंट क्या है, जहां पर आप ट्रांजेक्शन करते हैं, और जैसे ही आप कोई भी शेयर बेचते हैं तो उसका पैसा आपके बैंक अकाउंट में आता है, आप चाहें तो उसको एज ए ट्रेडर विड्रॉ कर सकते हैं। तो बाय और सेल जो हम करते हैं वो करते हैं हम share market में, लेकिन share market में बाय और सेल करने के लिए हमें चाहिए एक trading अकाउंट, और trading अकाउंट में जब हम कोई ट्रांजैक्शन करते हैं तो बैंक से लिंक होता है, और बैंक से लिंक करने का राइट आपके पास होता है। और जैसे ही आप trading करके कोई भी चीज़ खरीदते हैं या बेचते हैं तो वो आपके डीमैट अकाउंट में से प्लस या माइनस हो जाता है। मतलब शेयर खरीदेंगे तो प्लस हो जाएगा, शेयर बेचेंगे तो वो माइनस हो जाएगा। तो सबसे पहले सबसे पहले हमें समझना है कि हमारे पास एक बैंक अकाउंट है तो हमें क्या खोलना है, डीमैट प्लस trading अकाउंट। अब डीमैट एंड trading अकाउंट में हम केवल शेयर्स को नहीं, बहुत सारी चीजों को खरीद बेच कर सकते हैं। और वो क्या है, आपका डीमैट अकाउंट जो है ना, उसमें आप क्या कर सकते हैं, आप शेयर खरीद बेच कर सकते हैं, आप म्यूचुअल फंड खरीद सकते हैं, आप ईटीएफ खरीद सकते हैं, E T F exchange traded fund, मतलब आपने एक्सचेंज में जो share market में चल रहा है ना, उस एक्सचेंज पर ही trading फंड खरीद लिया। तो इसका मतलब क्या होता है कि अगर share market ऊपर जाएगी तो आपका पैसा बढ़ेगा, share market नीचे जाएगी तो पैसा घटेगा। अब आप इसको शेयर से कंपेयर मत करना, share market ऊपर जा रही हो तब भी हो सकता है वो शेयर घट रहा हो, share market नीचे आ रही हो तब भी हो सकता है शेयर के प्राइस बढ़ रहे हो। जैसे सेंसेक्स नीचे आ रहा है, निफ्टी नीचे आ रहा है, पर मैंने अडानी का शेयर खरीदा वो बढ़ रहा है, या रिलायंस का शेयर खरीदा वो बढ़ रहा है। तो share market अलग चीज़ है और शेयर का जो प्राइस है वो अलग चीज़ है। मतलब निफ्टी और सेंसेक्स अलग है। ईटीएफ क्या हो गया? एक्सचेंज ट्रेडेड फंड। इसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा शेयर्स के लिए, म्यूचुअल फंड्स के लिए, एक्सचेंज ट्रेडेड फंड के लिए। आप किसी भी कंपनी के बॉन्ड्स खरीदते हैं वो भी आपके डीमैट अकाउंट में जाएंगे। आप गवर्नमेंट सिक्योरिटीज खरीदते हैं वो भी आपके बैंक अकाउंट में या डीमैट अकाउंट में जाएंगे। तो डीमैट अकाउंट वो प्लेस है जहां पर आपकी सारी चीज़ों को रखा जाता है। जैसे बैंक में आप पैसा रखते हैं ना तो उसको निकालना मतलब डिपॉजिट एंड विड्रॉ आप कर सकते हैं, लेकिन बैंक का जो लॉकर है जब उसमें आप ज्वेलरी या कैश रख के आप आते हैं तो वहां वो आपके पास सेफ एंड सिक्योर रहता है अलग से। अकाउंट का हुआ जहां पर आप ट्रांजैक्शंस कर सकते हैं। तो trading अकाउंट का मतलब हुआ जहां ट्रांजैक्शन करते हैं, और डीमैट अकाउंट का मतलब क्या हुआ, वो ट्रांजैक्शन करने के बाद आपकी डिलीवरी ऑफ स्टॉक या तो आती है या जाती है, वो आपके trading अकाउंट में आते हैं। Is that clear? जैसे पुराने जमा पुराने समय पर जब हम शेयर खरीदा बेचा करते थे ना, तो शेयर खरीदने के बाद हमें फिजिकल कॉपी मिलती थी शेयर की, एक सर्टिफिकेट मिलता था शेयर का जिसको अपनी फाइल में लगा के रख लेते थे। जो फाइल है वो डीमैट अकाउंट है एक तरह से, समझ पा रहे हैं आप? तो ये बात आपको समझनी है। अब अगर आप स्विमिंग पूल में कूदने के लिए तैयार हैं तो आपको चाहिए एक राइट पूल। ठीक उस तरह से अगर आप share market में investing के लिए तैयार हैं तो आपको चाहिए एक डीमैट अकाउंट। अब वो डीमैट अकाउंट देखिए, कहते हैं ना कि डीमैट अकाउंट सर कहाँ खोलें, ये भी एक बहुत बड़ा प्रश्न है। बहुत सारे लोग प्रमोट करने में लगे हुए हैं कि zerodha में खोल लो, upstox में खोल लो, या ग्रो में खोल लो, या फाइव पैसा में, इतने सारे इतने सारे ऐप्स हैं। मैं जो ट्रस्ट करता हूँ मैं डायरेक्ट बैंक पर ट्रस्ट करता हूँ, क्योंकि मुझे trading में जाने वाले कमीशन का बहुत बड़ा प्रभाव नहीं पड़ना। जब आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हैं ना तो कोई फर्क नहीं पड़ता। मान लो कल को groww app बंद हो जाए या और कोई इस तरह की ट्रांजैक्शन गड़बड़ हो जाए, गवर्नमेंट इसको बैन कर दे, लेकिन बैंक डायरेक्ट राइट रखते हैं अपने पास। HDFC bank का ही trading अकाउंट कहाँ खुल सकता है, डीमैट अकाउंट कहाँ खुल सकता है, HDFC securities में। तो क्या हुआ, बैंक से डायरेक्ट लिंक है, तो ट्रांजैक्शन होने में, पैसा आने जाने में बिल्कुल भी समय नहीं लगता। ऐसे ICICI bank का क्या है, ICICI direct. ऐसे ही जो ब्रोकर्स हैं, जैसे Motilal Oswal है, एक बहुत बड़ी फर्म है, तो Motilal Oswal का आप डीमैट अकाउंट खोल सकते हैं। उसके अलावा upstox, zerodha, ग्रो, आप ऐप्स के माध्यम से करना चाहें तो ऐप के माध्यम से भी कर सकते हैं। इनमें से सबके लिंक और काफ़ी सारे डीमैट अकाउंट ओपन करने के जो लिंक हैं वो हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं। उन वो हमारे एफिलिएट लिंक हैं, आप उस पर क्लिक करें तो उसके माध्यम से अगर आप अकाउंट खोलते हैं तो उसका बेनिफिट हमें भी होगा और आपको भी होगा। और आपको क्या बेनिफिट होगा? आपको ये बेनिफिट होगा कि अगर आप हमारे दिए हुए लिंक से कोई भी डीमैट अकाउंट खोलेंगे तो हम आपको टेलीग्राम के एक ऐसे अकाउंट में ऐड कर लेंगे जहां पर इस share market से संबंधित एक क्लोज इंफॉर्मेशन, सीक्रेट इंफॉर्मेशन आपके साथ रेगुलर शेयर करते रहेंगे। फंडामेंटल के बारे में भी, टेक्निकल के बारे में भी, क्या चल रहा है मार्केट में, क्या होना चाहिए, कैसे होना चाहिए, राइट फैक्ट्स के साथ कौन सा राइट तरीका है investing का, उसके बारे में हम बात करेंगे इंफॉर्मेशनल वे में। तो आप सबसे पहले अपना डीमैट अकाउंट जरूर खोलें और डीमैट अकाउंट खोलने के लिए इनके एफिलिएट लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहां से आप अकाउंट खोलें। और जहां टेलीग्राम का लिंक दिया, वहां क्लिक करके टेलीग्राम बैच को जरूर ज्वाइन कर ले, जहां हम निस्वार्थ, बिना किसी फीस के, बिना किसी भविष्य में होने वाले फायदे के आपको इंफॉर्मेशन शेयर करते रहेंगे एजुकेशनल पर्पस में। उसको आप सीखेंगे, समझेंगे तो आप आसानी से अच्छे इन्वेस्टर भी बन जाएंगे। तो Stock Market Millionaire के कोर्स की जो कुछ वीडियोस मैंने ऑलरेडी पहले बनाई हुई हैं, मेरा आपसे रिक्वेस्ट है उन वीडियोस को जरूर देखें। उसका लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे थोड़े से फंडामेंटल और टेक्निकल के बारे में, क्योंकि अगर हम लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं ना, तो हमें फंडामेंटल और टेक्निकल दोनों नॉलेज होनी चाहिए। लेकिन शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, मतलब trading कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं हम ज़्यादातर टेक्निकल एनालिसिस पर विश्वास करते हैं। तो सारी चीज़ों को सीखेंगे, समझेंगे तो आपके जो investing के डिसीजन है वो बहुत बेहतर हो पाएंगे। तो फ्रेंड्स, ये सीरीज़ आप लोगों के लिए मैंने फ्री इस यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल कराई है और अपने investing एक्सपीरियंस के आधार पर। नेक्स्ट वीडियो में ना मैं आपको एक पोर्टफोलियो भी दिखाऊंगा कि कैसे वहां पर बहुत कम समय में लाखों रुपए का प्रॉफिट बन चुका है। लाइव वीडियो आपको दिखाऊंगा और किसी क्लाइंट के नहीं, किसी और किसी के नहीं, अपने बेटे की आपको एक वीडियो दिखाऊंगा जिसमें उसने investing की है और एक अच्छा प्रॉफिट वॉल्यूम जनरेट किया है। कोई भी informative वीडियो मिस ना हो ना, इसके लिए इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि share market से लेकर बिजनेस तक सारी इंफॉर्मेशन आपको बिना किसी कॉस्ट के यहाँ मिलने वाली है। कोई भी प्रश्न हो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।